हेलो मेरे प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप आशा करती हूँ आप सुवश्थ भर मस्त होंगे दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा बोडी स्क्राप जिसे आपको एक बार लगाने से बच्चो जैसी गोरी मुलायम चिकनी तो अचा हो जाएगी आपकी इसे लगाने के बाद आपको किसी मुस्चुराजर की भी जूरत नहीं होगी आप इसे बोडी पे भी लगा सकते हैं चेहरे भी लगा सकते हैं आपको मिसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी यह आपकी डैडी स्किन टैनिंग और काले निशान इन सब को अटा कर मैं बताती हूँ इसे कैसे बनाया मैंने इसे बनाने के लिए सारा समानगर में ही मिल जाएगा आपको यह मैंने एक बावल लिया आप इसमें मैं एक डेड़ चमच चावल का आटा एड़ कर दूए चावल के आटे मैं बताऊंगी फ्रेंड्स एंटियोक्षिडेंट विटा पर यह बहुत काम आ सकता है हमारी तुछा को निखारने में मुलायम बनाने में बहुत काम करता है अब देखे मैं इसमें एक चमच आटे का चोकर एड़ कर दूए फ्रेंड्स आटे के चोकर के बारे मैं बताऊं इसमें बहुत ही ज्यादा विटामिन कैल्शिम होते हैं इस इसमें सेलेनियम, विटामिन E, जिंक और अन्यतत भी पाये जाते हैं और यह तीन विटात है तो हमारी तुछा के लिए बहुत फादे मन है कील मुआसों की समस्या को भी दूर करता है अटे का चोकर इसके बाद फ्रेंड्स फिर मैं थोड़ा सा सहाध ले ले लूँगी एक निम्बू का रस काट करने चोड़ लूँगी निम्बू भी स्किन के कालेपन को दूर करने में सायक होता है फ्रेंड्स इसमें ब्लीचिंग प्रोपटी जोती है और यह पिमपल दाग दब्बो को दूर करने में तो है चको जवान बनाई रखने में भी बहुत सायक होता है अब इसके बाद मैं इसमें दूद आड़ कर दूँगी यह कच्चा दूद है कच्चा दूद आड़ करके मैं इसे मिक्स करने के कोशिश कर रहे हूं जितना उसमें गुल जाए इतना ही मैं कच्चा दूद लूँगी कच्चे दूद के बारे में बताना चाहूंगी friends कच्चे दूद इसकिन को exfoliate करता है तो अच्चा की गहराई से सफाई करके तो अच्चा को portion देता है तो अच्चा को moisturize रखने में मदद करता है क्योंकि दूद में alpha, hydroxide, acid, calcium और अन्यतत भी पाए जाते हैं जो तो अच्चा के लिए बहुत फादे मन्द होते हैं फिर मैं इसे mix करके 5 मिनट के लिए छोड़ दूँगी और 5 मिनट के बाद आप इसे अपने body पे, हाथ, पे, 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 चेहरे पे कहीं भी लगा सकते हैं देखें ऐसे रगड़ येगा जैसे मैं दिखा रही हूँ बहुत हलके हाथ से आप इसको अपनी body पे, चेहरे पे हलके हलके आथ से ऐसे रगड़ येगा देखें जैसे मैं करके दिखा रही हूँ बहुत हलके हलके आथ से रगड़ येगा या आपको इस्टेंट निखार देगा आप चाहे तो आज मा के एक बात जोरू देखना और देखे रगड़ के 10 मिनिट के लिए छोड़ दीजेगा सूखने के लिए और जैसे ये सूख जाए तो आप इसे नेर्मल वाटर से धो लिजेगा और इसके बात देखे मैंने अपना हाथ दो लिए और मेरे हाथ का कलर देखे आपके सामने है बहुत ही अच्छा स्क्राब है फ्रेंड्स इसे जुरू ट्राइ कीजेगा घर में इमोजू चीदों से बनावाए इसक्राब फ्रेंड्स आपकी स स्किन को एकदम चमका देगा तो यहरे के सिजन में आप अपनी बूजी यूशी डिल सी शिकिन को इसे लगाकर चमका सकते हैं आपकी स्किन को तुरंद निखार देगा बेबी जैसी स्किन हो जाएगी और इसका कोई भी नुखसान नहीं क्योंकि इसमें सब नेच्यूरल च आईएगा अपना कीमती समय देने के लिए मुझे बहुत बहुत धन्यवाद